दो हज़ार चौबीस में सारे android फ़ोन के लिए पांच ऐसी टिप्स जो बस Interesting नहीं, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, जिसमें आप इमरजेंसी या खतरनाक वाले टाइम पे आप एक साथ काफ़ी सारे लोगों को मिस कॉल दे सकते हो। और इसके साथ साथ जैसे ही सबको मिस कॉल जाएगी, अपने आप सबके पास आपकी करंट लोकेशन भी शेयर हो जाएगी। इंडियन गवर्नमेंट ने हर एक फ़ोन के साथ ये सेटिंग दी है, जिसे यूज़ करके आप काफ़ी सिक्योर हो सकते हो। ऐसे ही बाकी फोर टिप्स है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, जैसे कि अर्थक्वेक अलर्ट। आपको नहीं पता बट ये सेटिंग भी आपके फ़ोन में होती है, इसलिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना, लास्ट तक देखना। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल है, तो लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कर देना। android के पांच कमाल के टिप्स में से tip number one, emergency S O S को इनेबल करने के लिए आपके पास जो भी android फोन है किसी भी ब्रांड का, उसकी सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आके ऊपर एक सर्च वाला आइकन मिलेगा, इस पर क्लिक करके इसमें सर्च करना है emergency S O S. यहाँ पे काफी सारी सेटिंग्स है, इसमें से ये वाला ऑप्शन है emergency S O S. मैंने यहाँ पे ऑलरेडी ऑन कर रखा है, आप भी यहाँ पे आके इसे ऑन कर लेना। एक सिंपल सा टेस्ट होता है, जैसे आपके फिंगरप्रिंट का टेस्ट लिया जाता है, ऐसे ही तीन से चार बार जैसे आप इसको ऑन करोगे, तीन से चार बार आपके पावर बटन का ये टेस्ट लेगा। ये सेटिंग आज तक सबसे ज्यादा हेल्पफुल रही है अंडर अठारह के चिल्ड्रंस और लड़कियों के लिए, जिसमें आप किसी परेशानी में हो या आप किसी बहुत ज्यादा क्रिटिकल सिचुएशन में हो तो एक बार में आप काफी सारे लोगों को मिस कॉल दे सकते हो और सबसे पहले वो मिस कॉल आपकी पुलिस के पास जाएगी। अच्छी बात यह है, ये सेटिंग ऑन करने से आपके फोन में एक अननोन ट्रैकर डिवाइस भी एक्टिव हो जाता है। मतलब इसमें किसी अदर डिवाइस की जरूरत नहीं होती, ये अपने आप आपकी करंट लोकेशन शेयर कर देता है जिनको भी मिस कॉल जाएगी उन सभी लोगों को। इससे वो इजीली डिटेक्ट कर सकते हैं कि आप लास्ट टाइम कहां पे थे। इसमें एक प्लस पॉइंट ये है, जैसे ही आप सारा प्रोसेस कंप्लीट कर लोगे उसके बाद आप तीन बार या पांच बार अपनी पावर बटन को एक साथ प्रेस करोगे, पुलिस वालों के एक सौ बारह नंबर पे अपने आप कॉल चली जाएगी, वो भी आपकी लोकेशन के साथ। लोकेशन की भी एक सेटिंग है, मैं यहाँ पे डिस्प्ले में दिखा देता हूँ, इसको भी हमेशा ऑन करके रख लेना। यहाँ से मैंने ये दो बार ट्राई करके देखा था, दो पुलिस वाले आए थे बारह मिनट के अंदर अंदर बोलेरो गाड़ी लेके। अब मैं बताता हूँ कि पुलिस वालों के साथ साथ आप अपने फैमिली मेंबर्स को कैसे अपडेट करोगे। इसी के ऊपर एक ऑप्शन है इमरजेंसी इन्फॉर्मेशन का। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। फर्स्ट है मेडिकल का, अगर आप चाहते हो इमरजेंसी सिचुएशन में एम्बुलेंस भी आपके पास आ जाए तो यहाँ पे वन जीरो टू डाल के छोड़ सकते हो। इसी के नीचे आपके फैमिली मेंबर्स का है, जिस जिसका चाहो आप यहाँ पे बहुत सिंपली उन सारे लोगों का नंबर ऐड कर देना और उन सारे लोगों को फिर एक साथ मिस कॉल चली जाएगी। पुलिस वालों का नंबर आप ऑफ नहीं कर सकते, ये बात याद रखना। बस एक छोटी सी बात याद रखना, आप जिसके भी नंबर अपडेट कर रहे हो उनको लोकेशन की समझ होनी चाहिए। मतलब वो समझ जाए कि अगर कोई आपको मिस कॉल दे रहा है और मिस कॉल के साथ लोकेशन भी आ रही है तो शायद कोई प्रॉब्लम में हो सकता है या कोई सीरियस सिचुएशन हो सकती है, तो नंबर उन्हीं लोगों के ऐड करना। android की पांच सबसे कमाल की टिप्स में से tip number two, earthquake alert. इतनी इतनी बार आपके पास भूकंप आए बट आपको नहीं पता चला, लेकिन National Disaster Management Authority of India जो कि भूकंप का सारा काम हैंडल करती है, उसने आपके फोन में एक ऐसी सेटिंग दी है जो आपकी लोकेशन के अकॉर्डिंग आपको बार बार अलार्म भेजती रहती है, जिससे आपको पता चलता रहे। आपके फ़ोन का ये बहुत कमाल का अपडेट है जिसको हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको ऑन करके रखना चाहिए। बस आपको एक ही बार ये सेटिंग ऑन करके रखनी पड़ती है, बताता हूँ कैसे। फिर से आपको आपके फ़ोन की सेटिंग में आके यहाँ पे सर्च वाले आइकन पे क्लिक करके इस पे वापस से सर्च करना है इमरजेंसी एस ओ एस, और इसी में ये रहा अर्थक्वेक अलर्ट का ऑप्शन। जस्ट इसी पे एक बार क्लिक कर देना है। आपके पास टेस्ट के लिए एक ऐसा मैसेज शो होगा, इस पे क्लिक करके आप एक बार ट्रायल चेक कर सकते हो। अगर इन फ्यूचर कभी भी आपके एरिया में भूकंप आया तो गवर्नमेंट के साइड से ये वाली सर्विस का ऐसा अलार्म आपके फोन में बार बार बजेगा। ये सब आपके लोकेशन के अकॉर्डिंग होता है। तो लोकेशन की दो सेटिंग होती है, एक ये वाली सेटिंग है फोन के अंदर से, इसको भी हमेशा ऑन करके रखा करो, और बाय डिफॉल्ट जो आपके फोन की सेटिंग की लोकेशन होती है इसको भी हमेशा ऑन करके रखा करो। android की फाइव सबसे कमाल की टिप्स में से tip number three, silence notification while driving. आपका फोन आपके लिए काफी ज्यादा फसाद की जड़ बन सकता है। इसमें से एक बड़ी प्रॉब्लम है कि अगर आप कभी बाइक चला रहे हो या कार चला रहे हो तो आप ऐसे नहीं सोच सकते कि कौन सी बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन ये रिपोर्ट देखो, Ministry of Road and Highways के अकॉर्डिंग नाइनटीन नाइंटी सेवन से टू थाउजेंड ट्वेंटी वन तक एक हज़ार चालीस एक्सीडेंट ऐसे हुए हैं जो गाड़ी चलाते समय या बाइक चलाते समय फोन का यूज कर रहे थे। सुनने में ये नंबर थोड़ा कम लग रहा है, लेकिन सोच के देखो आपके सामने एक हज़ार चालीस लाशें पड़ी हुई है। मैं नहीं पता एक हज़ार चालीस लोगों में से हमारा नंबर कब आ जाए। इसलिए गवर्नमेंट हमारी सेफ्टी सिक्योरिटी के लिए जो ये चीजें करती है इनको यूज करना चाहिए, हंड्रेड परसेंट यूज करना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इसको ऑन कैसे करना है मैं बता देता हूँ। इसके लिए भी आपके फोन के सेटिंग्स में जाके ऊपर सर्च वाले आइकन पे क्लिक करके यहाँ भी सर्च करना एस ओ एस। इसमें इमरजेंसी एस ओ एस का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके यहाँ नीचे आपको एक सेटिंग मिलेगी साइलेंस नोटिफिकेशन वाइल ड्राइविंग। ये अभी ऑफ है, मैं इसको ऑन कर लेता हूँ, आप भी ऑन कर लेना। मैं बहुत ज़्यादा बाइक चलाता हूँ स्पीड से और बीच में किसी का कॉल आए तो माइंड डिस्ट्रैक्ट होता है, हम फोन निकाल के बीच में ही आंसर करने की कोशिश करते हैं या मैसेज करने की कोशिश करते हैं या चलो कॉल कर ही लेते हैं। तो आ जाओ इन एक हज़ार चालीस लोगों की लिस्ट में जो अब नहीं। ड्राइविंग करते टाइम फोन यूज करना बिल्कुल गलत। android के फाइव सबसे कमाल की टिप्स में से tip number four, offline map. दो हज़ार तेईस में सबसे ज्यादा यूज किए जाने वाले ऐप्स हैं गूगल के, और गूगल ऐप्स में से गूगल मैप को ऑलमोस्ट सबने यूज कर रखा है। अगर आप कहीं ट्रेवल करने जाते हो तो ये बात आपको बिल्कुल पता होगी कि मैप इतना ज्यादा हेल्पफुल होता है, किसी इमरजेंसी सिचुएशन में एक एक गली देखनी पड़ जाती है। लेकिन ऐसे टाइम पे अगर आपके फोन का नेट खत्म हो जाता है तो मैप भी यूज नहीं कर सकते। गूगल में एक ट्रिक है जिसे आप बिना इंटरनेट के भी मैप यूज कर सकते हो पूरे के पूरे सिटी का। इस संडे मुझे जाना है ऋषिकेश, तो मैं गूगल मैप में जाके यहाँ ऊपर में सिर्फ ऋषिकेश सर्च करके इसे इजीली सर्च कर लूंगा। यहाँ पे गूगल मुझे एक कंप्लीट बाउंड्री क्रिएट करके देगा। अब मुझे क्या करना है, ये नीचे ऑप्शंस में जाके साइड में जाके यहाँ पे मोर पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड ऑफलाइन मैप। इसमें जैसे ही क्लिक करूंगा यहाँ पे कंप्लीट बॉर्डर लाइन आ रही है एक स्क्वायर के अंदर। ये मुझे बताएगा कि इसके अंदर आपको जहां भी जिस भी एरिया को डाउनलोड करना है उसको सेलेक्ट कर लो।
यहाँ पे एक लिमिट है कि आप पूरा इंडिया डाउनलोड नहीं कर सकते, किसी सिटी या किसी दो से तीन सिटी का मैप ही यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हो। और अब नेट खत्म हो जाए तो भी मुझे ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं होगी। मैं जब भी ऋषिकेश जाऊँगा बहुत ईजिली मैं ऋषिकेश की गली गली में जा सकता हूँ। android की पांच कमाल की टिप्स में से tip number last five, battery health. आपको कहीं ट्रेवल करते टाइम मैप यूज़ करना है, रील्स देखनी है, फ़ोन करना है, कॉल करनी है या मैसेज करने हैं किसी को भी फ़ोन से, तो बैटरी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। आपके फ़ोन में ही एक ऐसी ट्रिक होती है जो आपकी बैटरी को नॉर्मल टाइम से तीन से चार घंटे बैटरी ज़्यादा चलाएगी, वो भी एक क्लिक से। Samsung, M I, Realme, Motorola, Lava, Poco, जितने भी दस हज़ार से लेके बीस हज़ार के android फोन है सब में देखो, अगर हम बैटरी को हंड्रेड परसेंट चार्ज करके जीरो परसेंट तक यूज करें तो पूरे दिन में एम आई के फोन में दस से ग्यारह घंटे का टाइम लगता है। लेकिन अगर हम बैटरी को हंड्रेड परसेंट चार्ज करके रखें और हम कहीं ट्रैवल करने जाएं और स्टार्टिंग से ही हम बैटरी सेवर मोड ऑन कर दें तो आपको नहीं पता, लेकिन इसमें चार घंटे का पूरा पूरा डिफरेंस आता है। कंपनी इसकी पूरी गारंटी लेती है। और सैमसंग के फ़ोन्स के साथ ये डिफरेंस बहुत बड़ा है। सैमसंग के फ़ोन्स को हंड्रेड परसेंट चार्ज करके नॉर्मली यूज़ करो तो दस से ग्यारह घंटे ही चलती है, लेकिन अगर आप कहीं ट्रैवल करने जा रहे हो और आपको डर लगेगा कि यार बैटरी बहुत जल्दी खत्म हो जाती है, तो जैसे ही आप उसको हंड्रेड परसेंट चार्ज करो उसी time battery saver mode on करके रखोगे तो आपके सैमसंग फ़ोन की बैटरी पंद्रह से सोलह घंटे चलेगी, हो सकता है सत्रह घंटे भी चले। इसमें पाँच से छह घंटे का डिफरेंस आया है। बाकी मोटोरोला, रियलमी, लावा, इन सारे फोन्स में चार घंटे का डिफरेंस हंड्रेड एंड वन percent देखने को मिल जाता है। भी सारे दस से बीस हजार के डिवाइसेज हैं, इनका सबका डेटा सेव। तो अब अगर आप कहीं घूमने का प्लान बना रहे हो तो ट्राई करना बैटरी सेवर मोड ऑन कर लेना, इससे आपकी battery hundred and one percent Samsung के फोन में पाँच से छह घंटे और बाकी जितने भी सारे ब्रांड्स हैं इनमें सब में आपको चार घंटे हंड्रेड एंड वन परसेंट देखने को मिलेगा ही मिलेगा। सारी टिप्स आपके लिए बहुत ज़्यादा helpful है, तो वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कर देना ऐसे ही और Interesting और helpful videos के लिए।